नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE के बारे में। यह मशीन प्रिसीजन GRINDING MACHINE के अंतर्गत आती है और उसमें CYLINDRICAL GRINDING MACHINE का एक टाइप है। सबसे पहले जानते हैं कि जो ग्राइंडिंग है उसको करने का मेन पर्पस क्या रहता है। ग्राइंडिंग एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम GRINDING WHEEL के अब्रेसिव एक्शन के द्वारा मटेरियल को रिमूव करते हैं वर्क पीस से। और जो यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE है इसका मेन पर्पज ये रहता है, जब हमें वर्क पीस पर सिलेंड्रिकल और कोनिकल शेप को प्रोड्यूस करना है तब यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE का इस्तेमाल किया जाता है। तो बात करते हैं कि इस मशीन में क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं, वर्किंग किस प्रकार से होती है। तो ये डायग्राम आपके सामने है यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE का। तो इस, इसमें जो मेन पार्ट होते हैं, बेड ये आपको नज़र आ रहा है, इसमें एक वर्क टेबल होती है, हेड स्ट्रोक होता है, टेल स्ट्रोक होता है, एक इसमें व्हील हेड होता है और उसमें एक GRINDING WHEEL लगा होता है। तो बात करते हैं कि जो यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE है इसमें जो हेड स्ट्रोक है वो जो ऑपरेटर इस पे कार्य करता है उसके लेफ्ट हैंड साइड में होता है और हेड स्ट्रोक में एक सेल्फ कंटेन्ड ड्राइव होती है ताकि हम जो वर्क पीस है उसको वेरिएबल स्पीड पर उसको रोटेट कर सकें। हेड स्ट्रोक में एक लाइव और डेड स्पिंडल होता है, अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट उसका यूज किया जाता है। और सिलेंड्रिकल जो यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE है इसमें हम हेड स्ट्रोक को हॉरिजॉन्टल प्लेन पर स्विल कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। ऐसा प्लेन सिलेंड्रिकल मशीन में नहीं किया जा सकता। उसके बाद इसमें जो टेल स्ट्रोक होता है, जो टेल स्ट्रोक है यह अगर हम देखें जो वर्क टेबल है उसका जो अपर पार्ट होता है, जो अपर टेबल होती है उसके ऊपर ये माउंटेड होता है और इसमें भी एक लाइव सेंटर होता है। जो हेड स्ट्रोक का लाइव और डेड स्पिंडल है जिस, जिसे हम एक सेंटर कहते हैं और दूसरा सेंटर टेल स्ट्रोक का ये पॉइंट होता है, इसके बीच दोनों सेंटर के बीच में वर्क पीस को होल्ड किया जाता है। और जो टेल स्ट्रोक है इसको हम स्लाइड कर सकते हैं, जैसा लेथ मशीन पर टेल स्ट्रोक को स्लाइड किया जाता है गाइडवेज पर, उसी प्रकार से टेल स्ट्रोक को भी हम according to length of the work piece इसको हम स्लाइड कर सकते हैं। उसके बाद जो टेल स्ट्रोक के बाद अगर आता है यहाँ पर व्हील हेड, जो व्हील हेड है इसको हम अप एंड डाउन कर सकते हैं, इसको स्विल कर सकते हैं प्लस माइनस नाइन्टी डिग्री पर, ताकि हम इसको स्विल करने का मतलब ये है कि अगर हमें किसी टेपर सरफेस पर ग्राइंडिंग करनी है उसको भी हम बड़ी आसानी के साथ ग्राइंड कर सकते हैं। लार्ज टेपर एंगल पर भी इस मशीन के द्वारा ग्राइंडिंग करना पॉसिबल है। और जो मॉडर्न यूनिवर्सल टाइप की जो सिलेंड्रिकल ग्राइंडर हैं उस पर हाइड्रोलिक ड्राइव का इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोलिक ड्राइव अगर आप देखें, यहाँ पर हाइड्रोलिक कंट्रोल लगे हैं, जिसकी मदद से जो हाइड्रोलिक जो ड्राइव है उसको ऑपरेट किया जाता है। व्हील हेड अप्रोच के लिए, प्रॉपर फीडिंग देने के लिए, टेबल ट्रांसवर्स के लिए और हाइड्रोलिक कंट्रोल की मदद से अगर हम बात करें जो हाइड्रोलिक ड्राइव इसमें इस्तेमाल की जाती है, उससे जो स्क्रू नट की जो द्वारा जो फीड प्रोवाइड की जाती है उसमें जो बैकलैश होती है उसको भी एलिमिनेट किया जा सकता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो Universal Cylindrical Grinding Machine है, इसका जो एक पार्ट होता है जिसे हम कहते हैं वर्क टेबल। जो वर्क टेबल है इसमें दो पार्ट होते हैं, एक इसका लोअर टेबल होती है और दूसरी इसमें अपर टेबल होती है। जो अपर टेबल है, अपर टेबल पर हेड स्ट्रोक, टेल स्ट्रोक और वर्क पीस इसमें बेसिकली हॉरिजॉन्टल प्लेन में होते हैं, क्योंकि जो वर्क पीस है हेड स्ट्रोक और टेल स्ट्रोक के बीच में, दोनों सेंटर के बीच में इसको माउंट किया जाता है और हॉरिजॉन्टल प्लेन पे इनको हम स्विल भी कर सकते हैं। और जो अपर टेबल है इसको भी स्विल किया जा सकता है किसी एंगल पर, और इसके लिए इसमें अलग से स्केल और एडजस्टिंग स्क्रू की भी फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, ताकि हम स्लाइट टेपर प्रोड्यूस कर सकें टेबल को सेट करके। और अगर हम स्टिप से जो टेपर है अगर हमें चाहिए वो भी इसमें प्रोवाइड की जा सकती है। वो हमें जो हेड स्ट्रोक है उसे इसके बेस पर इसको स्विल किया जाएगा, तब हमें स्टिप टेपर भी इसमें मिल जाएगी। अगर हम लोअर टेबल की बात करते हैं, लोअर जो टेबल होती है वो बेसिकली जो हॉरिजॉन्टल गाइडवेज होते हैं उसके ऊपर वो माउंटेड होती है, जो इसमें ये नीचे जो बेड है इसके ऊपर होती है। और लोअर जो टेबल है इस पे हम लॉन्गिट्यूडनल ट्रांसवर्स प्रोवाइड करते हैं। लॉन्गिट्यूडनल अगर हम देखें इस डायरेक्शन में भी जा सकती है, इस डायरेक्शन में भी ये जा सकती है जो अपर टेबल है उसको। उसके बाद जो लोअर टेबल है इसे हम जो ट्रांसवर्स करते हैं, इसकी जो मूवमेंट हम प्रोवाइड करते हैं उसे बाई हैंड भी कर सकते हैं, पावर फीड के द्वारा भी कर सकते हैं, पावर फीड में या फिर मैकेनिकली इसको किया जा सकता है या फिर हाइड्रोलिकली इसको किया जा सकता है। और अगर हम modern universal cylindrical grinding machine की बात करें तो उसमें हाइड्रोलिक को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। और इसमें अलग से एक प्रोविज़न होता है जिससे हम जो रेट ऑफ ट्रांसवर्स है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अलग से इसमें इलेक्ट्रिक कंट्रोल्स लगे होते हैं और ये जो दो कंट्रोल अगर आपको दिख रहे हैं ये इन फीड होता है और रिवर्स ट्रांसवर्स कंट्रोल इसमें हम प्रोवाइड कर सकते हैं जो यहाँ पर जो GRINDING WHEEL है उसको। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वर्किंग किस प्रकार से होती है। वर्किंग की बात करें तो वर्क पीस को सबसे पहले जो हेड स्ट्रोक का जो लाइव सेंटर है, जो टेल स्ट्रोक का जो लाइव सेंटर है, इसके बीच में इसको रिजिडली इसको माउंट किया जाएगा, या फिर अगर यहाँ पर चक लगा है, चक में वर्क पीस को माउंट किया जा सकता है, किसी सूटेबल फिक्सचर की मदद से भी माउंट किया जा सकता है। उसके बाद जब वर्क हेड जो मोटर है, जब ये रोटेट करती है, उसका जो स्पिंडल हेड स्ट्रोक के साथ अटैच है वो जो रोटेट करता है तो वर्क पीस भी रोटेट करना शुरू कर देता है अपने एक्सिस पर। और उसके बाद जो फीडिंग है वो प्रोवाइड की जाती है, ग्राइंडिंग जो व्हील है उसको वर्क रिवॉल्विंग वर्क पीस के अगेंस्ट फीड प्रोवाइड की जाती है। और जो GRINDING WHEEL है, ट्रांसवर्सिंग ऑफ जो GRINDING WHEEL है वो की जाएगी, मतलब कि वर्क पीस के अगेंस्ट लेके आएँगे जो फेस होता है GRINDING WHEEL का, और जब वो उसके साथ ग्राइंड करेगा तो जो मटेरियल है वो रिमूव होगा GRINDING WHEEL के अब्रेसिव एक्शन के द्वारा। और जो फीड है वो वर्क पीस को भी दी जा सकती है, फीड व्हील को भी दी जा सकती है, GRINDING WHEEL को, अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट जिसे हमें ग्राइंड जो फीड है वो दे सकते हैं। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं, यहाँ पे वर्क पीस भी रोटेट कर रहा है, जो GRINDING WHEEL है वो भी रोटेट कर रहा है, और यहाँ पर ये दोनों सेंटर हैं, ये हेड स्ट्रोक का सेंटर है तो ये हमारा टेल स्ट्रोक का सेंटर है। और टेल स्ट्रोक को हम अगर हम देखें फॉरवर्ड और बैकवर्ड इसको ट्रांसवर्स किया जा सकता है। उसके बाद हम इसमें अलग से जब वर्किंग की जाती है वर्क पीस के ऊपर, उस दौरान कूलेंट सप्लाई भी की जाती है। प्रॉपर कूलेंट का हम इस्तेमाल करते हैं। कूलेंट को इस्तेमाल करने के लिए अलग से अरेंजमेंट होती है, पाइप फिटिंग होती है, पंप की मदद से जो कूलेंट की सप्लाई की जाती है वर्किंग के दौरान। और कूलेंट जो नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं उसमें वाटर सॉल्यूशन और इमल्सन हो सकता है, ग्राइंडिंग ऑयल हो सकता है, अगर ड्राई ग्राइंडिंग है तो उस केस में एयर का इस्तेमाल किया जाएगा। कूलेंट हम इसमें इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि जो एक्सेसिव जो हीट जनरेट होती है ऑपरेशन के दौरान, वर्किंग ऑपरेशन के दौरान, उस हीट को कम किया जा सके, यूनिफॉर्म टेम्परेचर मेंटेन किया जा सके, ताकि हम जो वर्क पीस है या फिर जो GRINDING WHEEL है उसमें कोई प्रकार की डिस्टोर्शन ना हो, वर्क पीस में कोई डिस्टोर्शन ना हो, GRINDING WHEEL में किसी प्रकार का ब्रेकेज ना हो, इसलिए यूनिफॉर्म टेम्परेचर को मेंटेन किया जाता है। और जब मटेरियल रिमूव होता है, चिप्स की फॉर्म में मटेरियल रिमूव होता है, तो उसे कूलेंट की मदद से कैरी किया जाता है। अदरवाइज क्या होगा कि जो ग्रेन स्पेस होते हैं GRINDING WHEEL में, वो उसके साथ वो चिपक जाएगा और जब हम वर्किंग ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं तो उस दौरान जब ग्राइंडिंग व्हील रोटेट करता है वर्क पीस के अगेंस्ट, तो कुछ अब्रेसिव ग्रेन्स भी ब्रेक होते हैं और अब्रेसिव ग्रेन्स को और वर्क पीस से जो मटेरियल चिप्स की फॉर्म में रिमूव हुआ है उसको कैरी किया जाएगा। अदरवाइज जो हमारा जो सरफेस होगा वर्क पीस का उसके ऊपर वो स्क्रैच डाल सकते हैं, तो इसलिए उनको कैरी करने के लिए प्रॉपर कूलेंट का यूज़ किया जाता है। और जब हम प्रॉपर कूलेंट का इस्तेमाल करते हैं तो इससे जो ग्राइंडिंग व्हील की जो व्हील ड्रेसिंग है उसकी फ्रीक्वेंसी भी कम हो जाती है और जिसके कारण जो ग्राइंडिंग व्हील है उसकी लाइफ इंक्रीज हो जाती है। और इसके अतिरिक्त वर्क पीस की जो सरफेस फिनिश है उसको इम्प्रूव करने के लिए, प्रॉपर स्मूथनेस प्रोवाइड करने के लिए भी कूलेंट का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया CYLINDRICAL GRINDING MACHINE का टाइप जो प्रिसीजन GRINDING MACHINE के अंतर्गत आता है, यूनिवर्सल CYLINDRICAL GRINDING MACHINE के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।